आज हम बनाने जा रहे हैं एक No Cooking Oreo Chocolate Modak यह बहुती easy and quick recipe है तो इसे बनाने के लिए मैंने यूज किया है 1 Packet Oreo Biscuit यानि की 12 Biscuits पहले हम इसके Cream और Biscuit को Separate करेंगे मोदक गनपती जी का बहुती favorite sweets है तो आप इसे भोग के प्रशाद के लिए बना सकते हैं अंत तक आप इस वीडियो में बने रहें ताकि इसको बनाने का 10 मिनिट का प्रोसेस आपको easily पता लग जाए और आप quickly इसको बना पाएं यहां आप देख सकते हैं क्रीम और Biscuit मैंने सेपरेट कर लिया है अब चलते हैं Biscuit को Grind करने के तरफ Grindr jar में हम Biscuit को तोड के डालेंगे ऐसा करने से Biscuit easily churn होके पाउडर हो जाता है मौदक बनाने के लिए हमें बहुती फाइन पाउडर चाहिए आप देख सकते हैं यहां पाउडर हो चुका है सारे Biscuits इस Biscuit के पाउडर को आप एक बॉल में निकाले और साथ मैं आड करें 1 फोर्थ कप फ्रेश क्रीम इसको करें अच्छे से mix यह बेसिकली एक dough formation होना चाहिए इसका तो आप अच्छे से इसको mix कर दें यह असानी से dough बन जाता है आप देख सकते हैं यहां टू मिनिट्स ओफ मिक्सिंग के बाद हमारा dough बन के तयार हो गया है अब चलते हैं हम हमारे वनीला क्रीम की तरफ इसमें हम एड करेंगे अप पिंच ओफ कार्डमम पाउडर यार्न की इलाइची पाउडर इसको करेंगे अच्छे से mix अगेन इसको हमें एक dough बनाना है यहां आप देख सकते हैं एक मिनिट के मिक्सिंग के बाद आपका क्रीम का भी dough बन के रेडी हो गया है नेक्स्ट हम हमारे मोदक मोल्ड को अच्छे से घी से ग्रीस करेंगे ताकि हमारा dough चिपके ना इसमें इस मोदक मोल्ड को हम close करके dough को हम insert करेंगे इस मोदक मोल्ड में पहले हम चॉकलेट dough की एक lining करेंगे मोल्ड के अंदर बेसिकली हम एक small ball बनाएंगे और उसको gently प्रेस करेंगे मोल्ड के अंदर ताकि वो मोदक का shape ले ले साथी मैं और एक small ball बनाऊंगी वनिला क्रीम का और उसको मैं insert करूंगी मोदक के अंदर लास्टली हम seal करेंगे चॉकलेट मिक्स के साथ जेंटली करेंगे इसको प्रेस एंड यूर मोदक is ready to de-mold be very careful जब आप मोदक को मोल्ड से निकालेंगे ये काफी soft रहता है तो तूटने का डर रहता है बहुत अराम से आप मोदक को मोल्ड से निकालें and here your मोदक is ready तो इस quick instant chocolate मोदक को आप घर पे जरूर ट्राए करें and please include it in your book का प्रशाद ताकि गणपती जी भी बहुत happy happy हो जाए and once again मेरे सारे viewers को गणेश चतूर्ती की हार्दिक शुब काम नाए चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप नीचे दिया गया red button क्लिक करें और मोदक की इस recipe को अपने friends and family के सार शेर जरूर करें thanks for watching, bye bye